खबर के द्वारा प्रचारित किया जा रहा है कि सक्षमता परीक्षा देनी होगी, अन्यथा नौकरी चली जाएगी। अभी हमने Supreme Court के जो जजमेंट की कॉपी है उसका अध्ययन मैंने किया है, उसमें किसी भी इस तरह की कोई बात नहीं लिखी हुई है। नज़रिए से अगर देखा जाए और शिक्षक हित में अगर देखा जाए तो एसएलपी में जाने की कोई आवश्यकता नहीं थी। फिर भी हमारे कुछ अति उत्साही शिक्षक नेतागण Supreme Court में एसएलपी दायर कर दिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। Bihar के नियोजित शिक्षकों को Supreme Court से आज बड़ा झटका लगा है। जी हां, सक्षमता परीक्षा को लेकर नियोजित शिक्षकों को आज सुप्रीम झटका लगा है। Supreme Court ने Bihar के प्रारंभिक शिक्षक संघों की उस याचिका को खारिज कर दिया है जिसमें उन्होंने सक्षमता परीक्षा को रद्द करने की मांग की थी। इससे पहले पटना हाईकोर्ट से भी इस मामले में नियोजित शिक्षकों को झटका लगा था। सुनवाई के दौरान Supreme Court ने सख्त लहजे में कहा कि सरकार के नियमों के मुताबिक उन्हें सक्षमता परीक्षा देनी ही होगी। अगर परीक्षा नहीं दे सकते तो उन्हें नौकरी छोड़ देनी चाहिए। Supreme Court के जजमेंट पर शिक्षक नेता Shashi Ranjan Suman ने प्रतिक्रिया दी है। क्या कुछ कहना है उनका, सुनिए।
जैसा कि सभी शिक्षक साथी अवगत हैं कि आज एक शाम में न्यूज वायरल हो रहा है सक्षमता परीक्षा को लेकर Supreme Court में जो एसएलपी दाखिल किया गया था कुछ संगठनों के द्वारा, वह खारिज हो गई है। कुछ समाचार पोर्टल खबर के द्वारा प्रचारित किया जा रहा है कि सक्षमता परीक्षा देनी होगी, अन्यथा नौकरी चली जाएगी। अभी हमने Supreme Court के जो जजमेंट की कॉपी है उसका अध्ययन मैंने किया है, उसमें किसी भी इस तरह की कोई बात नहीं लिखी हुई है। हाँ, निश्चित रूप से एक बैड खबर है नियोजित शिक्षकों के लिए। जहाँ तक मेरा मानना है कि एसएलपी में शिक्षकों को जाने की कोई ज़रूरत नहीं थी, फिर भी हमारे कुछ अति उत्साही शिक्षक नेतागण Supreme Court में एसएलपी दायर कर दिए, जबकि मेरे नज़रिए से अगर देखा जाए और शिक्षक हित में अगर देखा जाए तो एसएलपी में जाने की कोई आवश्यकता नहीं थी। क्योंकि माननीय पटना हाईकोर्ट के द्वारा जो न्याय निर्णय आया था उसमें बहुत हद तक नियोजित शिक्षकों को राहत भरी खबर थी और हमारे ऊपर जो गर्दन पे जो तलवारें लटकी हुई थी उसका निराकरण हम लोग हाई कोर्ट में करा चुके थे। ऐसे में हम लोगों को वेट एंड वॉच में रहना चाहिए था। फिर भी कुछ अति उत्साही शिक्षक नेतागण गए हैं Supreme Court में, लेकिन आज वह केस खारिज हो गया है दुर्भाग्यवश। लेकिन जो अफवाहें जो Social मीडिया पे जो विभिन्न शिक्षकों के व्हाट्सएप ग्रुप में चलाया जा रहा है वो बेबुनियाद, निराधार और तथ्यहीन है। क्योंकि सरकार हम लोग के खिलाफ नहीं गई थी Supreme Court, हमारे कुछ शिक्षक साथी ही सक्षमता परीक्षा जो हुई थी उसको रद्द करवाने के लिए गए थे, तो उस स्थिति में Supreme Court का जो न्याय निर्णय आया है उसमें उस केस, केस को डिसमिस किया गया है। उसके अलावा उस ऑर्डर की कॉपी में ऐसी कोई बात नहीं है जिस जो नियोजित शिक्षकों को चिंता करने की बात है। धन्यवाद।
तो सुना आपने Shashi Ranjan को उनकी प्रतिक्रिया में दो बातें हैं। पहला ये कि सक्षमता परीक्षा वैकल्पिक है, परीक्षा नहीं देने पर नौकरी नहीं जाएगी। साथ ही उनका यह भी कहना है कि मामले को लेकर Supreme Court जाने का कोई मतलब नहीं था। दरअसल बिहार प्रारंभिक शिक्षक संघ और परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ ने बिहार सरकार के उस फैसले को Supreme Court में चुनौती दी थी, जिसमें सरकार ने नियोजित शिक्षकों को स्थायी करने के लिए सक्षमता परीक्षा आयोजित करने का फैसला लिया था। Supreme Court ने दोनों शिक्षक संघों की याचिका पर सुनवाई करते हुए कहा कि शिक्षक राष्ट्र के निर्माण में अहम भूमिका निभाते हैं और उन्हें अपने कौशल को और भी बेहतर करने के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए। शीर्ष अदालत ने सख्त लहजे में कहा कि हम देश और खासकर बिहार के बच्चों की शिक्षा के प्रति काफी गंभीर हैं। ऐसे में अगर कोई शिक्षक नियमों के अनुसार नहीं चलना चाहते हैं तो उन्हें इस्तीफा दे देना चाहिए। सुनवाई के दौरान बिहार सरकार ने स्पष्ट किया कि नियोजित शिक्षकों से ली जाने वाली सक्षमता परीक्षा पूरी तरह से वैकल्पिक है और Supreme Court ने भी ऐसा ही कहा है। कई मीडिया चैनल्स ये खबर चला रहे हैं कि सक्षमता परीक्षा नहीं देने पर नौकरी चली जाएगी, ऐसा Supreme Court ने कहा है। तो जैसा Shashi Ranjan Suman ने भी कहा और कोर्ट के जजमेंट में ऐसी कोई बात है ही नहीं, ये पूरी तरह से वैकल्पिक है। अगर शिक्षक देना चाहते हैं परीक्षा तो दे सकते हैं, नहीं देना चाहते तो नहीं दे सकते। इस परीक्षा को पास करने वाले नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाएगा, लेकिन जो शिक्षक परीक्षा पास नहीं देना चाहते हैं उन्हें सरकार नौकरी से नहीं निकालेगी। बता दें कि इससे पहले नियोजित शिक्षकों ने सरकार के फैसले को पटना हाईकोर्ट में चुनौती दी थी। हालांकि हाईकोर्ट ने उन याचिकाओं को खारिज कर दिया था। हाईकोर्ट से याचिका खारिज होने के बाद शिक्षक संघ ने Supreme Court का रुख किया था, लेकिन वहां से भी उन्हें राहत नहीं मिली है। फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम अपडेट्स देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।